मैं सुकांत मैंतर हुए दी साका हमारी एसोसीशन है जिसका मैं चेर मैं हूँ साका में हम study abroad consultants हैं हर्याना के पंजाब के और दिली के इस समय तो पिछले आप बात करें दस एक महिने से ऑस्ट्रेलिया और कैनडा ने बहुत बड़े चेंजिस की हैं जिसकी वज़ा से इमिग्रेशन इंडस्री पर बहुत संकट के बादल मंड़ा रहे हैं बहुत सारे लोग काम चोड़के जा चुके हैं आइल्स के ट्रेनिंग सेंटर बहुत सारे बंद हो चुके हैं पर कही ना कहीं मुझे लगता है यह politically motivated है क्योंकि Australia और Canada दोनों कंट्रीज में अगले साल के शुरुआत में इलेक्शन डियू है तो इलेक्शन की वज़ा से लोगों को अपनी जनता को सैटिस्वाइब करने के लिए इन कंट्रीज ने कहीं कुछ ऐसी पॉलेसी नहीं है जो एक टेंपरेरी चीज़ है अगले साल में हम देखेंगे कि पॉ कि अगले साल में बहुत सारा यूथ इस इंडस्ट्री में इंप्लॉइड है उनके उपर भी कहीं ना कहीं बेरोजगारी की तलवार लटक रही है जो पिछले सालों में बहुत स्टूडेंट गया बिना सोचे गया भी वहां पर जाके मुझे क्या करना क्या पढ़ाई होगी कैसे अगे करियर जाएगा कैसे प्यार होगी अभी एकनम जाना बंद हुआ वह भी बिना किसी प्लैनिंग के बिकॉज खबरें ऐसी आई इन मीडिया में ऐसी न्यूज आइटम्स चली भी कैनेड़ा में हलात खराब होगें कैनेड़ा में जो सिविल वार की तरह एकी इस परिवार कि अगर परिवार क्वालीफाई ही नहीं कर पाता फिनेंशल की वजह से अगर एक मोटा मोटा नमान लोगा है तो पंजाब में करीबंधा दाई से तीन लाख यूद इस इंडिस्ट्री में एंप्लॉएड है कम से कम जो मुझे लग रहा है इस टाइम पर पच्छेस से तीस परसेंट का कट इस इंडस्ट्री में जाएगा तो कही ना कहीं पचास से साथ हजार यूद के अनिम्प्लॉइमेंट की खत्रा मंडरा रहा है मैं सुकान पनेंट रुएदी साका हमारी एसोसीशन है जिसका मैं चेर मैं हूँ साका में हम स्टडी अब्रॉड कंसल्टेंट्स हैं हर्याना के पंजाब के और दिली के इस समय तो पिछले आप बात करें दस एक महिने से ऑस्ट्रेलिया और कैनाडा ने बहुत बड़े चेंजिस की हैं जिसकी वजह से इमिग्रेशन इंडस्ट्री पर बहुत संकट के बादल बंड़ा रहे हैं बहुत सारे लोग काम छोड़के जा चुके हैं आइल्स के ट्रेनिंग सेंटर बहुत सारे बंद हो चुके हैं पर कही ना कहीं मुझे लगता है यह पुलिटिकली मोटिवेटेड़ है क्योंकि ऑस् अगले साल में हम देखेंगे कि पॉलिशी रिलैक्स होंगी और यह काम दुबारा से टॉप पर रहेगा अभी हलाक अच्छे नहीं है बिल्कुल करना पड़ेगा और इसकी वज़ा से क्योंकि पंजाब और हर्याना का बहुत सारा यूथ भी इस इंडस्ट्री में इंप्लॉइड है उनके उपर भी कही ना कहीं बेरोजगारी की तल्वार लटक रहेगा तो कहीना के जब ऐसी कबरे आती तो जो बच्चे आप बच्चों में भी कई बार ना हम देखते हैं जो यूथ है भेड़ चाल की तरह से चलता है कैनड़ा पिछले सालों में बहुत स्टूडेंट किया बिना सोचे गया भी वहां पर जाके मुझे क्या करना क्या पढ़ाई होगी कैसे अगे करियर जाएगा कैसे पीर होगी अभी एक नम जाना बंद हुआ वह भी बिना किसी प्लैनिंग के बिकॉस खबरें ऐसी हैं इन मीडिया में ऐसी न्यूज आइटम्स चली भी कैनड़ा में हलात खराब होगें कैनड़ा में जो सिविल वार की तरह सिचुएशन बंगी है स्टूडेंट की बहुत बुरी हालत है ऐस परिवार मद्द्वर्गिये परिवार क्वालीफाई ही नहीं कर पाता फानेंशिल्स की वज़ा से पंजाब में एक बड़ी इंडिस्ट्री में इंडिस्ट्री में इंप्लॉइड है कम से कम जो मुझे लग रहा है इस टाइम पर 25-30% का कट इस इंडिस्ट्री में जाएग तो कहीं न कहीं 50-60% यूद के अनिम्प्लॉइमेंट की खत्रा मंडरा रहा है